नमस्कार दोस्तों, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 2 दिसंबर 2021 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार से संबंधित प्रमुख आलेखों की हम चर्चा करेंगे और उनसे संबंधित मुख्य परीक्षा के संभावित प्रश्नों की उत्तर संरचना पर भी हम चर्चा करेंगे। आज के विश्लेषण को प्रारंभ करने से पहले हम सत्र के विषय देखते हैं। पहला विषय है सीमा गतिरोध में एक निर्मित शरणार्थी संकट। पूर्वी यूरोप में ये जो संकट की स्थिति बन रही है, माना जा रहा है कि इससे रूस को दबाव में लाने का एक प्रयास किया जा रहा है। दूसरा, संसदीय प्रक्रिया में अव्यवस्था की स्थिति। यहाँ पर राज्यसभा के सदस्यों का जो निलंबन है उसके संबंध में हम प्रमुख रूप से चर्चा करेंगे, किस तरह से चर्चा को लोकतंत्र का एक बड़ा आधार माना गया है। अगला हमारा विषय होगा निर्णय की त्रुटियां। यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट का एक जो निर्णय है उसके संबंध में हम चर्चा करेंगे। चौथा हमारा विषय होगा आईवीएफ क्लिनिक को निगमित करने वाला बिल लोकसभा में पास। पांचवा, यूरोपीय संघ ने चीन के BRI का मुकाबला करने के लिए 300 बिलियन यूरो के इंफ्रा फंड की योजना बनाई। आज के हमारे सत्र का अंतिम विषय होगा एक दशक में 1160 हाथी मारे गए। तो हाथियों की मृत्यु की जो स्थिति है उसके आंकड़े काफी चौंकाने वाले हैं, तो यहाँ पर भी सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। अंतिम रूप में हमारी चर्चा के आधार पर संबंधित जो मुख्य परीक्षा के प्रश्न होंगे उनकी उत्तर संरचना की हम चर्चा करेंगे। आज के अपने पहले विषय को हम लेते हैं in border stand off a manufactured refugee crisis. इसे हम जीएस पेपर टू में इंटरनेशनल रिलेशन यानी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से जोड़ सकते हैं। इस आलेख के माध्यम से प्रमुख रूप से ये कहा गया है कि पूर्वी यूरोप में जो शरणार्थियों की एक समस्या है उसमें छिपे रूप में रूस को कहीं ना कहीं दबाव में लाने की एक स्थिति भी दिख रही है। तो हम दोनों पक्ष देखेंगे कि किस तरह से रूस को दबाव में लाने का प्रयास है और वास्तविक रूप में समस्या वहां पर किस तरह से बनी है। समस्या का प्रमुख आधार यह है कि पश्चिमी एशिया में जो युद्ध की स्थिति है, अगर हम इराक की बात करें प्रमुख रूप से या सीरिया की स्थिति को ले लें, तो यहाँ से जो बड़े पैमाने पर जो शरणार्थी हैं वो यूरोपीय देशों में एक तरह से पहुंच रहे हैं। और अभी अगर हम वर्तमान में देखें तो ये शरणार्थी पोलैंड में प्रवेश करने का प्रयास कर रहे हैं और उसके लिए वो बेलारूस और पोलैंड की जो सीमा है वहां पर बेलारूस के रास्ते से पोलैंड में जाने का प्रयास कर रहे हैं। अगर ये शरणार्थी जो पश्चिमी एशिया के प्रमुख भागों से आ रहे हैं, जैसा यहाँ पर अगर आप मानचित्र में भी देख सकते हैं, तो इराक और सीरिया के भाग से जो प्रमुख रूप से शरणार्थी आगे पहुंच रहे हैं वो बेलारूस में एक तरह से प्रवेश करके और वहां से पोलैंड जाना चाहते हैं, क्योंकि पोलैंड की अगर हम बात करें तो यूरोपीय संघ का एक तरह से ये भाग है। तो यूरोपीय संघ के देशों में एक तरह से सुरक्षित रूप में प्रवेश करने के लिए बेलारूस का जो मार्ग है उसका उपयोग किया जा रहा है। तो शरणार्थियों को लेकर यही एक समस्या है। यहाँ पर बेलारूस पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने कुर्द शरणार्थी जो पश्चिमी एशिया से बड़े पैमाने पर आगे पहुंचे हैं उनको वीजा फ्री एंट्री दी है, यानी वीजा मुक्त एंट्री देकर और आगे पोलैंड के माध्यम से यूरोपीय संघ में प्रवेश करने का रास्ता एक तरह से दिया गया है। इस तरह के आरोप बेलारूस पर लग रहे हैं। और इसी की आड़ में अगर हम देखें तो बेलारूस का एक बड़ा सहयोगी है रूस।
तो रूस पर भी एक तरह से दबाव बनाने की स्थिति यहाँ पर बन रही है। शरणार्थियों की समस्या के माध्यम से प्रमुख रूप से प्रयास ये है, खासतौर से यूरोपीय संघ की बात करें, पोलैंड, बेलारूस, रूस और यूक्रेन, तो आपस में एक दूसरे पर जो आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं उसका आधार यह है कि वो अपने विदेशी और जो घरेलू एक तरह से विवाद हैं उसको एक तरह से यहाँ पर आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो प्रमुख रूप से यह शरणार्थी समस्या अब एक बड़े विवाद के रूप में धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है। इसी पक्ष को प्रमुख रूप से हमें देखना है। जब हम बात करते हैं कि प्रमुख रूप से यह शरणार्थी समस्या, तो शरणार्थियों की समस्या वैश्विक रूप में एक बड़ी समस्या है। अगर हम वर्तमान में देखें तो अनुमान है कि विश्व में लगभग 26 मिलियन शरणार्थी हैं और किसी भी देश की अगर हम बात करें तो शरणार्थियों को अपने यहाँ लेने के लिए जो स्थितियां हैं वो बहुत अनुकूल नहीं है। संयुक्त राज्य अमेरिका, जिसके द्वारा हमेशा शरणार्थियों के मानवाधिकार के संबंध में बात की जाती है, वो हैती से आने वाले जो शरणार्थी हैं या थाईलैंड बर्मी यानी बर्मा में रहने वाले जो थाईलैंड के एक तरह से निवासी हैं, उनको अपने यहाँ शरणार्थी के रूप में नहीं आने देना चाहता। इसी तरह से अगर हम रोहिंग्या शरणार्थियों की बात करें जो म्यांमार की एक तरह से सीमा को पार करके भारतीय क्षेत्र में आए थे, अब उनको एक तरह से भारत से हटाया जा रहा है क्योंकि वो भारतीय सुरक्षा के लिए खतरा माने गए हैं। तो इस तरह के जो रोहिंग्या शरणार्थी हैं उनको भी अमेरिका नहीं ले रहा है। और अफगानिस्तान, जहां पर वो लंबे समय तक सेना के साथ में उपस्थित रहा है, वहां के शरणार्थियों को भी लेने से अमेरिका मना कर रहा है। तो विश्व के किसी भी देश की अगर हम देखें तो शरणार्थियों को लेकर स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। माना जाता है कि यूरोप में अगर हम ब्रिटेन का एक उदाहरण देखें तो लगभग पच्चीस हजार लोग केवल इसी वर्ष का अगर आंकड़ा देखें तो वो अलग-अलग समुद्री मार्ग से ब्रिटेन पहुंचे हैं। और इसी कड़ी में अगर हम देखें तो वर्तमान में ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में एक विवाद चल रहा है, क्योंकि फ्रांस से इंग्लिश चैनल को पार करके कुछ लोगों के द्वारा एक तरह से ब्रिटेन में घुसने का प्रयास किया गया और इस प्रयास में एक नौका वहां पर डूबी और वहां पर जो कुछ शरणार्थी हैं उनकी मृत्यु हुई। इसी कारण से इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में शरणार्थियों को लेकर एक विवाद की स्थिति वर्तमान में बनी हुई है। अगर हम वर्तमान में शरणार्थियों की समस्या की बात करें तो ये किसी एक देश या किसी एक क्षेत्र के साथ में संबंधित नहीं है। अगर हम आज़ादी के समय देखें तो शरणार्थियों की एक बड़ी समस्या भारत और पाकिस्तान के बीच में थी और उसके कारण आप देखें तो बड़ी संख्या में लोगों की मृत्यु हुई। तो शरणार्थियों की जो समस्या है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब तक एक सुधार की स्थिति नहीं होगी तब तक हल नहीं की जा सकती, क्योंकि सारे शरणार्थी किसी एक देश में नहीं जा सकते हैं और जिस देश से शरणार्थी आ रहे हैं वहां पर जो स्थितियां हैं उसको नियंत्रित करने के लिए वैश्विक एक जो सहमति है वो होनी चाहिए। साथ साथ संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रयास इस तरह से होने चाहिए कि जिन देशों से शरणार्थी आ रहे हैं वहां पर राजनीतिक और आर्थिक स्थितियों में सुधार किए जाएं। तो शरणार्थियों की समस्या को लेकर ये एक विवाद की स्थिति बन रही है। लेकिन इसका जो दूसरा पक्ष है, जो हमारी चर्चा का प्रमुख आधार है, कि ये जो शरणार्थियों की समस्या है इसका उपयोग करके अन्य तरह के जो विवाद हैं उनको भी आगे बढ़ाने का एक प्रयास किया जा रहा है। सबसे पहला अगर हम विवाद देखें तो नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन के संबंध में है। नॉर्ड स्ट्रीम टू विवाद की अगर हम बात करें तो हम अपने पहले के विश्लेषणों में इसके संबंध में चर्चा बृहत रूप में कर चुके हैं। वर्तमान विवाद में अगर हम देखें तो प्रमुख रूप से अगर हम यूक्रेन की बात करें तो यूक्रेन के माध्यम से यूरोप के देशों में रूस के माध्यम से बड़े पैमाने पर जो प्राकृतिक गैस है उसकी एक तरह से आपूर्ति की जाती है और प्राकृतिक गैस की आपूर्ति जो रूस से यूरोपीय देशों में की जाती है वो वहां पर ऊर्जा और साथ-साथ घरों के तापमान को नियंत्रित करने के लिए प्रमुख रूप से एक आवश्यकता के रूप में माना जाता है। अगर आप मैप में देखें तो ये रेड एरो एंट्री को दिखा रहा है जो रूस से आने वाली गैस का भाग है, और अगर हम यहाँ ब्लू पार्ट देखें तो जहां पर ये गैस पहुंच रही है तो आप देखें पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया, हर जगह जो गैस है वो रूस के माध्यम से यूक्रेन होते हुए पहुंच रही है। रूस और यूक्रेन के बीच में अगर हम देखें तो संबंध अच्छे नहीं है। कारण इसका प्रमुख रूप से माना जाता है क्रीमिया, जिस पर रूस का अब नियंत्रण है। यहाँ पर अमेरिका का मानना है कि रूस ने जानबूझ के यूक्रेन के माध्यम से जो गैस आपूर्ति होती है उसको बंद करके बाल्टिक सागर का जो रास्ता है नॉर्ड स्ट्रीम टू उसको चुना है। इसके कारण से प्रमुख रूप से यूक्रेन को नुकसान है, क्योंकि अगर हम देखें कि जब भी पाइपलाइन किसी देश से गुजरती है तो वहां पर पारगमन शुल्क, कुछ उसको शुल्क एक तरह से प्राप्त होता है। तो अगर इस तरह की पाइपलाइन यूक्रेन से ना जाकर बाल्टिक सागर से जाएगी, अगर हम नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करें तो यूक्रेन को किसी भी तरह का शुल्क प्राप्त नहीं होगा। तो अमेरिका को यह सबसे बड़ी एक चिंता है कि यूक्रेन को आर्थिक रूप में कमजोर करने के लिए रूस की रणनीति का भाग है। नॉर्ड स्ट्रीम टू के आधार को लेकर ही यहां पर यह भी कहा जा रहा है कि बेलारूस जो रूस के काफी करीब है, बेलारूस पर दबाव बनाकर रूस पर एक तरह से दबाव बनाने की स्थिति है, जिससे नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन की जो परियोजना है उसको लेकर कुछ समस्याएं हो जाएं। लेकिन आप ध्यान रखें कि ये परियोजना लगभग अट्ठानवे परसेंट पूरी हो चुकी है। तो ये भी एक विवाद की स्थिति का बड़ा कारण माना जा रहा है। दूसरा, यहाँ पर इस शरणार्थी संकट को आगे बढ़ाने और बेलारूस पर दबाव बनाकर रूस को दबाव की स्थिति में लाने का प्रयास जो हो रहा है उसके लिए उत्तरदायी कारक ये है कि ऐसा एक अनुमान है कि रूस जल्द यूक्रेन पर हमला करने वाला है। रूस के द्वारा यूक्रेन पर हमला करने का ये जो एक अनुमान लगाया जा रहा है, इसके संबंध में नाटो के द्वारा प्रमुख रूप से दावे किए जा रहे हैं और यूक्रेन भी इसका समर्थन कर रहा है, क्योंकि वह पश्चिमी देशों और खासतौर पर नाटो का समर्थन रूस के खिलाफ प्राप्त करना चाहता है। तो यहां पर अगर हम रूस की बात करें तो रूस भी यूक्रेन के साथ जो स्थितियां हैं उसमें बहुत ज्यादा सहज नहीं है। उसे लग रहा है कि जिस तरह से यूक्रेन में कार्रवाई होनी चाहिए थी या जिस तरह से सुधार होने चाहिए थे वो नहीं हुए। प्रमुख रूप से अगर हम बात करें तो यूक्रेन के डोनबास प्रांतों की अगर हम बात करें, जिसमें डोनेस्क और लुहांस्क ये दो प्रांत आते हैं। इन दोनों प्रांतों का अगर हम यहाँ पर मैप देखें तो यूक्रेन में ये जो दोनों प्रांत है, डोनेस्क और लुहांस्क, इनके संबंध में एक तरह से प्रमुख रूप से 2015 में एक समझौता हुआ था जिसको मिन्स्क समझौता कहा जाता है। इस समझौते के माध्यम से यूक्रेन ने यह कहा था कि इन दोनों प्रांतों को डोनेट्स्क और लुहांस्क यहां पर प्रांतीय चुनाव कराए जाएंगे, विकेंद्रीकरण की स्थिति बनाई जाएगी और साथ-साथ सामाजिक आर्थिक जो संबंध है उसको मजबूत किया जाएगा और संघर्ष एक तरह से यहां पर समाप्त होगा। लेकिन अगर वर्तमान स्थिति में देखें तो रूस का कहना है कि ना तो किसी तरह का संवैधानिक संशोधन किया गया और न ही वहां पर चुनाव हुए हैं, यानी जो स्थिति पहले की थी वो अभी भी बनी हुई है। अगर हम डोनबास क्षेत्र के इन दोनों प्रांतों की बात करें, डोनेट्स्क और लुहांस्क, तो यहां पर यूक्रेन के ऊपर रूस का दबाव यह है कि इन दोनों क्षेत्रों पर वो सही से काम नहीं कर रहा है। इन दोनों क्षेत्रों पर रूस के द्वारा यूक्रेन पर दबाव क्यों डाला जा रहा है, इसका बड़ा कारण यह है, इन दोनों क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो यहां पर 2019 में रूस के राष्ट्रपति की तरफ से ये आदेश दिए गए थे कि डोनबास में जो रहने वाले दोनों प्रांतों के व्यक्ति हैं वो रूस की नागरिकता का दावा कर सकते हैं। तो एक तरह से इन दोनों क्षेत्रों को रूसी भाग में मिलाने की एक जो प्रक्रिया है उसको एक तरह से यूक्रेन मानता है कि यह शुरुआत की गई है और ऐसा क्रीमिया की तरह हो सकता है जैसा क्रीमिया को रूस ने अपने भाग में सम्मिलित किया हुआ है, जबकि क्रीमिया पर यूक्रेन अपना दावा लंबे समय तक करता रहा है। तो यहां माना जा रहा है कि ये जो दोनों प्रमुख क्षेत्र हैं, डोनेट्स्क और साथ साथ लुहांस्क, इन दोनों को एक तरह से क्रीमिया की तरह रूस अपने भाग में मिला सकता है और इसको लेकर यूक्रेन काफी चिंतित है। इसी कारण से रूस पर इस शरणार्थी संकट की आड़ में एक दबाव बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है, जिससे वो क्रीमिया जैसी स्थिति इन दोनों प्रांतों के लिए यूक्रेन में ना कर पाए। तो ये भी एक बड़े कारण के रूप में यहाँ पर गिना जा रहा है। एक तीसरी समस्या देखें तो ये पोलैंड को लेकर है और इस समस्या को भी एक तरह से आगे बढ़ाने के लिए प्रमुख रूप से इस शरणार्थी संकट का एक तरह से उपयोग किया जा रहा है। यूरोपीय संघ में अगर हम देखें तो काफी उदार एक तरह से नियम कानून है लोगों के अधिकारों के संबंध में या लोगों के द्वारा विभिन्न प्रकार की जो गतिविधियां की जाती हैं उनमें जो स्वतंत्रता दी जाती है उसको लेकर। पोलैंड के संवैधानिक न्यायाधिकरण के द्वारा यह निर्णय दिया गया है कि जिन क्षेत्रों में यूरोपीय संघ को हस्तक्षेप करने के अधिकार नहीं दिए गए हैं उन क्षेत्रों में प्रमुख रूप से यूरोपीय संघ किसी भी तरह का हस्तक्षेप नहीं करेगा, अगर हम पोलैंड की नीतियों की बात करें। और यहां पर प्रमुख रूप से न्यायिक प्रक्रिया को लेकर सारा विवाद है, क्योंकि जब भी कोई देश यूरोपीय संघ में शामिल होता है तो यूरोपीय संघ की जो नीतियां होती हैं उसके अनुसार उसे प्रमुख रूप से कार्य करना होता है। पोलैंड के संवैधानिक न्यायाधिकरण ने इसको एक तरह से मना कर दिया है। तो माना यह जा रहा है कि यूरोपीय संघ का पोलैंड के साथ में जो जुड़ाव है उसमें कुछ समस्याएं हो सकती हैं। दूसरा अगर हम देखें तो यूरोपीय संघ में जैसे उदार नियम कानून है, इसके विपरीत पोलैंड में काफी परंपरागत मूल्यों को बढ़ावा दिया जाता है। जैसे अगर हम एलजीबीटी के अधिकारों की बात करें, यानी लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल या ट्रांसजेंडर, तो इनको अधिकारों को लेकर वहां बहुत ज्यादा समर्थन नहीं है। पोलैंड में इस तरह के कुछ मुक्त क्षेत्र हैं जहां पर एलजीबीटी प्रमुख रूप से जा नहीं सकते हैं। इसी के साथ साथ गर्भपात पर भी पोलैंड में प्रतिबंध है। तो इस तरह के जो नियम है वो यूरोपीय संघ की उदार भावना के बिल्कुल विरोध में है। और एक और अगर हम पक्ष देखें तो पोलैंड के द्वारा अपनी सीमा का तीन किलोमीटर का जो भाग है वहां पर किसी भी तरह के पत्रकार और किसी भी एनजीओ पर वहां कार्य करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो इसका मानवाधिकार जो समूह है और यूरोपीय परिषद है वो काफी आलोचना कर रही है और पोलैंड को कह रहे हैं कि इस तरह के जो वो कठोर नियम है उसको वो हटाएं। तो अगर हम इन तीनों विवाद को देखें जहां पर पोलैंड की स्थिति यूरोपीय संघ में कमजोर हो रही है, यहां पर यूरोपीय संघ में अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए पोलैंड शरणार्थियों के इस विवाद में रूस को एक तरह से घसीटने का प्रमुख रूप से प्रयास कर रहा है, क्योंकि बेलारूस और रूस के संबंध काफी मजबूत हैं। तो इस आधार पर रूस को दबाव में लाकर पोलैंड यूरोपीय संघ को यह बताना चाहता है कि यूरोप का एक तरह से वो रक्षक है, रूस का यूरोप में जो बढ़ता हुआ प्रभाव है उसको रोकने में वह एक प्रमुख भूमिका निभा रहा है। इसी के साथ साथ यूरोपीय संघ के पास भी यह मौका है कि वो पोलैंड को लेकर अपनी स्थितियां और मजबूत करें और पोलैंड को यह दर्शाएं कि यूरोपीय संघ पोलैंड के साथ में है, क्योंकि बेलारूस की सीमा से शरणार्थी पोलैंड में पहुंच रहे हैं। ये जो सीमा पर विवाद की स्थिति है यहां पर पूरी तरह से यूरोपीय संघ पोलैंड के साथ में है। तो अगर हम देखें तो पोलैंड की जो घरेलू स्थिति है और सामरिक स्थिति जो वैश्विक स्तर पर है, वहां पर प्रमुख रूप से जो घटनाएं हैं उनमें अपनी अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए इस शरणार्थी संकट का विपरीत रूप में उपयोग किया जा रहा है। आज के अपने दूसरे विषय को हम देखते हैं, पॉइंट ऑफ डिसऑर्डर। तो अगर हम संसद के पूरे शीतकालीन सत्र की बात करें तो उसके लिए इन 12 सांसदों को निलंबित किया गया है राज्यसभा में। जब हम संसद की कार्यवाही की बात करते हैं तो सरकार जो एक तरह से बहुमत में है और जो विपक्ष जो एक तरह से बहुमत में नहीं है, दोनों को मिलकर एक तरह से संसदीय प्रक्रियाओं को चलाना होता है। बहुमत में यानी जिनकी सरकार है वो अपने मार्ग के अनुसार, अपनी नीतियों के अनुसार वो संसद में एक तरह से कार्य करते हैं, जबकि अल्पसंख्यक जो भाग है यानी जो हमारे विपक्षी दल हैं वो अपनी बात को एक तरह से कहते हैं। तो एक जो पक्ष है सरकार का वो अपना रास्ता बनाकर आगे चलता है, किस तरह से नीतियां बिलों के माध्यम से, कानूनों के माध्यम से वो देश में अपने विचार को आगे बढ़ा रहे हैं। और दूसरा पक्ष जो विपक्ष का है वो अपनी बात कहकर, बहस कर कर, जो भी कानून या बिल है उनमें जो समस्याएं हैं उन पर चर्चा करके अपने पक्ष को आगे बढ़ाता है। यह संसदीय कार्रवाई का प्रमुख आधार है। इसी रूप में संसद में चर्चा या जो बहस का सिद्धांत है वो लागू किया जाता है। वर्तमान स्थिति में देखें तो जो भी संसद में विधेयक हैं उनको जल्दबाजी में पारित किया जाता है और हंगामे के बीच भी अगर हम देखें तो ध्वनि मत से विधेयकों को पारित करने की स्थितियां दिखी हैं। वाद विवाद करना या समितियों के पास प्रमुख रूप से बिल को जांच के लिए भेजना, इस तरह की जो स्थिति है वो बहुत कम होती जा रही है। तो विभिन्न प्रकार की जो स्थायी संसद की समितियां हैं वहां पर बिलों को लोकसभा अध्यक्ष या राज्यसभा के जो सभापति है उनके द्वारा भेजा जा सकता है। लेकिन इस तरह के जो निर्णय है वो काफी कम हो रहे हैं। तो ये विभिन्न प्रकार के जो बिल हैं उन पर जो जांच की स्थिति है उसको कमजोर करते हैं। जो कार्य संसद सदस्यों के द्वारा पिछले मानसून सत्र में किया गया था उसके आधार पर वर्तमान पूरे सत्र से अगर उनको निलंबित किया जाता है तो ये स्थिति दंडात्मक रूप में काफी कठोर मानी जा सकती है। यहाँ पर हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि जो पिछला मानसून सत्र था वहां पर स्थितियां काफी खराब थी, क्योंकि चर्चा और बहस पर अगर हम देखें तो मानसून सत्र में बहुत ध्यान नहीं दिया गया। और ये जितने भी पुराने सत्र हुए हैं संसद के, उनमें अगर हम देखें तो मानसून सत्र में स्थिति बहुत ज्यादा अच्छी नहीं थी। वहां पर सरकार विपक्ष की मांग पर अलग-अलग तरह के जो भी निर्णय थे वो नहीं ले रही थी और उसमें विपक्ष का सहयोग वो नहीं प्राप्त कर रहे थे। बीते हुए मानसून सत्र में जिस तरह से काम हुआ ये संसदीय प्रक्रियाओं को कमजोर करता है। अगर 127वें संविधान संशोधन विधेयक को छोड़ दें तो अधिकांश विधेयकों को जो पेश किए गए उन्हें कुछ दिनों के अंदर ही चर्चा के बिना या संसदीय समिति के पास बिना जांच के भेजे पारित कर दिया गया। तो ये स्थिति एक तरह से काफी खतरनाक दिखती है। अब प्रमुख रूप से जो विवाद की स्थिति बनती है कि संसद जब सही रूप से चल नहीं रही थी, वहां पर बहस या चर्चा की स्थिति नहीं थी, उसके बाद भी लोकसभा में 20 और राज्यसभा में 19 बिल पारित करने में सरकार सफल रही। इतनी बड़ी संख्या में अगर बिल पारित किए जा रहे हैं और संसद में हंगामे की स्थिति भी है तो यह तभी हो सकता है जब बिलों पर चर्चा ना हो और संसदीय समितियों की जो जांच हो सकती है उसको एक तरह से ना किया जाए। तो ये स्थिति एक तरह से पिछले मानसून सत्र में काफी खराब थी। अगर हम इसके पहले भी देखें तो हमारे यहाँ संसद के सत्र जो हैं वो सही रूप में और पूर्ण क्षमता के साथ काम नहीं कर पाए हैं। जैसे अगर हम दिसंबर 2010 में बात करें शीतकालीन सत्र में ही, जब 2G स्पेक्ट्रम घोटाला एक तरह से सामने आया था और वहां पर सत्र में जो कार्रवाई थी वो अपने कुल काम का केवल 6% हो पाया था। 2016 के शीतकालीन सत्र में ही नोटबंदी संबंध में सरकार की जो प्रक्रिया थी उसका एक तरह संसद में विरोध किया गया और इसी आधार पर आप देखें लोकसभा में केवल 15.75% काम हुआ और राज्यसभा में 20.61%। तो ये दिखाता है कि लोकसभा और राज्यसभा की जो उत्पादकता है यानी कार्य करने की जो क्षमता है उसका सही रूप में उपयोग नहीं हो पा रहा है और ये प्रक्रिया केवल अभी नहीं पहले भी हो चुकी है। हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि संसदीय प्रक्रियाओं में बहस और चर्चा की स्थिति अगर मजबूत नहीं होगी तो ये संसदीय लोकतंत्र को कमजोर करेगा, क्योंकि आप ध्यान रखें संसद वह मंच है जहां पर कार्यपालिका में जो व्यक्ति संलग्न है उनको जनप्रतिनिधियों के द्वारा एक जवाबदेही स्थिति में लाया जाता है, क्योंकि उसी जवाबदेही के लिए प्रमुख रूप से वो कार्य करते हैं। संसद का एक दूसरा आधार यह भी है कि जो भी जनप्रतिनिधि चुने गए हैं वहां पर वो जनता के हित के मामलों को यहाँ पर उठाते हैं और सरकार का ध्यान उस ओर आकर्षित करने का प्रयास करते हैं, जिससे कि जनता के लाभ के लिए अधिकतम निर्णय हो पाए। यहाँ पर कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि अगर चर्चा कम होती है और संसदीय समितियों के पास बिलों को नहीं भेजा जाता है तो ये संसद की दक्षता यानी बिल को पास करने की क्षमता को बढ़ाता है।
लेकिन ध्यान रखें, इसका एक दूसरा पक्ष ये भी है कि ये लोकतंत्र की भावना को कमजोर कर रहा है। इसका उदाहरण आप तात्कालिक रूप में ही देख सकते हैं कि जो विवादास्पद कृषि कानून थे उन्हें पिछले वर्ष पारित किया गया, वहां पर भी चर्चा और संसदीय समितियों से जांच की जो स्थिति है वो बिलों पर लागू नहीं हुई और अंतिम रूप में स्थिति ये हुई कि वर्तमान सत्र में सरकार को तीनों बिल वापस लेने पड़े। तो ऐसी स्थिति में आप ध्यान रखें कि चर्चा नहीं होगी और संसदीय समितियों की जांच नहीं होगी तो जनता का जो मत है वो बिलों में नहीं दिखता है, और अगर बिल में जनता की स्थिति नहीं दिखेगी तो उसका एक नुकसान ये होगा कि आपको इस तरह से बिलों को वापस लेना पड़ सकता है। तो सरकार के लिए भी समस्याएं बढ़ जाती हैं। संसद की दक्षता को बढ़ाने के नाम पर जहां पर अधिक संख्या में बिल पारित हो पाए, ये एक तरह से संसद का प्रमुख उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य यह है अधिकतम बिल जरूर पारित हो, लेकिन बहस, चर्चा और अगर आवश्यक हो तो संसदीय समितियों की जांच के बाद। यहां पर विशेषज्ञ ये भी कहते हैं कि जब हम संसद में वाद विवाद की बात करते हैं या बहस या चर्चा की बात करते हैं तो ये एक तरह से ध्यान भटकाने या समय की बर्बादी है। लेकिन आप ध्यान रखें कि जब भी इस तरह की बहस होती है तो कुछ ऐसे तथ्य निकल कर आते हैं जो जनता के लाभ के होते हैं। तो जनता का जो वर्तमान में एक तरह से पक्ष है, जनता का जो मूड है, वो एक तरह से देखने का तरीका या उसका एक बैरोमीटर आप कह सकते हैं, मापक है, वो इस तरह की चर्चा होती है। क्योंकि चर्चा के माध्यम से जनप्रतिनिधि जनता की बात को संसद में बताते हैं और पहुंचाते हैं और उसके आधार पर बिल या विधेयकों में संशोधन की प्रक्रियाएं भी हो सकती हैं जो जनता को लाभ देती हैं। तो ध्यान रखें, पक्ष और विपक्ष दोनों को ही इस तरह की जो बहस है उसका सम्मान करना चाहिए, क्योंकि अंतिम रूप में दोनों ही जनता के हितों के लिए काम करना चाहते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम दूसरा पक्ष देखें, अगर वो लगातार संसद में व्यवधान डालते हैं तो ऐसी स्थिति में बिल बिना चर्चा या संसदीय समिति के पास गए हुए पारित होते हैं और ये स्थिति विपक्ष की अनुपस्थिति को एक तरह से बढ़ाती है और सरकार का जो नियंत्रण है वो बढ़ाकर सरकार को अनियंत्रित स्थिति में ला देती है। तो विपक्ष की जिम्मेदारी है कि अगर वो कोई व्यवधान डालते हैं तो संक्षिप्त और कम समय का होना चाहिए और वो प्रतिक्रिया के रूप में होना चाहिए। संसद में व्यवधान डालना ही संसद सदस्यों का प्रमुख कार्य नहीं है। विपक्ष के द्वारा अगर संसद का सही रूप में उपयोग किया जाए और केवल व्यवधान के मार्ग को न अपनाया जाए तो वो सरकार के जो पक्ष या विपक्ष में अपनी बात है उसे सही रूप में कह पाएंगे और ये स्थिति लोकतांत्रिक मूल्यों को बढ़ावा देने में मदद करेगी। आज के अपने तीसरे आलेख को हम देखते हैं, एरर्स ऑफ जजमेंट। तो यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट का एक जो निर्णय है उसके संबंध में यहाँ पर चर्चा की गई है। इलाहाबाद हाईकोर्ट का यह निर्णय एक नाबालिग बच्ची के संबंध में है जिसकी आयु लगभग 10 वर्ष के आसपास है और माना यह गया है कि उसके साथ जो विशेष यौन क्रिया की गई उसको वहां पर उन्होंने यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण के संबंध में जो पोक्सो अधिनियम 2012 है उसके तहत गंभीर प्रवेशक यौन मामले को नहीं माना है। यानी विशेष यौन क्रिया जो बच्चे के साथ की गई है उसको यहां पर न्यायालय ने गंभीर प्रवेशक यौन मामले की श्रेणी में नहीं माना है।
जबकि अगर हम इसी अधिनियम की धारा पांच एम को देखें तो स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अगर कोई भी 12 वर्ष से कम उम्र का बच्चा है, उस पर अगर किसी भी तरह का यौन हमला होता है तो उसे हमेशा गंभीर प्रवेशक यौन हमले की श्रेणी में माना जाएगा। तो यहां पर अगर बच्चे की उम्र 10 वर्ष है यानी 12 वर्ष से कम है और ये निश्चित है, तो न्यायालय के द्वारा निर्णय करने में इस अपराध को गंभीर प्रवेशक यौन मामले का अपराध मानना चाहिए था, क्योंकि अगर इस यौन अपराध को इस श्रेणी में कोर्ट के द्वारा माना जाता तो यहां पर जो कारावास की स्थिति है, अगर हम पोक्सो अधिनियम 2012 की धारा 6 में देखें, ये अवधि 10 वर्ष से कम नहीं होगी और ये आजीवन कारावास तक हो सकती है। लेकिन इसे गंभीर प्रवेशक यौन मामले में न मान के जो यहां पर दंड दिया जा सकता है अपराधी को, वो एक तरह से कम किया गया है। पोक्सो अधिनियम को जब लाया गया था तो विशेष रूप से बच्चों की अगर हम बात करें, उनमें चाहे लड़के हों या लड़कियां हों, सभी के साथ में यौन उत्पीड़न और पोर्नोग्राफी से संबंधित जो अपराध होते हैं उनमें उनका बचाव करने के लिए प्रमुख रूप से स्थितियां मजबूत करने का यहां प्रयास किया गया था। पोक्सो अधिनियम की धारा पांच की अगर हम बात करें तो वहां पर जो भी यौन अपराध के संबंध में प्रमुख रूप से बात कही गई है वो स्पष्ट रूप से वर्णित है, किसी भी तरह की अस्पष्टता नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा है कि कानून की भाषा अगर स्पष्ट है तो जो भी एक तरह से वहां पर उद्देश्य है वहां पर वर्णन करने का, उसके अनुसार निर्णय होना चाहिए और निर्णय देने में किसी भी तरह का एक अलग से व्यवहार नहीं होना चाहिए। यानी अगर किसी भी कानून में दिया गया कोई प्रावधान स्पष्ट है तो उसके संबंध में किसी भी तरह का एक गलत निर्णय कोर्ट को नहीं लेना चाहिए। तो यहां पर यह भी एक समस्या देखी जा रही है कि अधिनियम की धारा पांच में यौन अपराध के संबंध में जो भी बात कही गई है वो स्पष्ट है। पोक्सो अधिनियम की अगर हम धारा पांच की बात करें तो बहुत स्पष्ट रूप में कहा गया है कि 12 वर्ष से अगर कम आयु है तो जितने भी यौन अपराध ऐसे बच्चों के साथ होते हैं उन्हें गंभीर श्रेणी में ही लिया जाता है। तीसरा एक और अगर हम विवाद का बिंदु देखें तो यहां पर अगर हम इस मामले को देखें तो कोर्ट के पास पोक्सो कानून की जो धारा छह है उसमें न्यूनतम 10 साल से जो कम सजा देने का जो प्रावधान है उसमें अपने विवेक से निर्णय लेने का अधिकार नहीं है। क्योंकि आप ध्यान रखें, किसी भी न्यायालय को अपने विवेक से निर्णय लेना होता है अगर वो न्यूनतम जो दंड है उससे कम दंड देते हैं। जैसे अगर हम आईपीसी की धारा 376 की बात करें, खासतौर से जो बलात्कार के संबंध में सजा के प्रावधान से संबंधित है, तो वहां पर निर्णय यह है कोर्ट का कि अगर पर्याप्त और विशिष्ट कारण है तभी न्यूनतम से कम सजा देने का जो विवेकाधिकार है वो कोर्ट को उपयोग किया जाना चाहिए। इसके संबंध में आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट ने एक आदेश भी दिया है जो राजस्थान राज्य बनाम विनोद कुमार का 2012 का निर्णय है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने उच्च न्यायालय के आदेश को रद्द कर दिया, क्योंकि उच्च न्यायालय ने बिना पर्याप्त और विशेष कारण को बताए हुए जो भी न्यूनतम सजा थी उससे कम सजा दी।
तो यहां पर हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि कोर्ट ने अपने निर्णय में कोई भी पर्याप्त कारण या विशिष्ट कारण नहीं दिए हैं, उसके बाद भी न्यूनतम से कम सजा की जो स्थिति है वो अपराधी को दी जा रही है। तो ये स्थिति भी एक तरह से जो निर्णय है उसके विरोध में जाती है। आप ध्यान रखें, आईपीसी की धारा 376 में विवेक का उपयोग करके जो न्यूनतम दंड होता है उससे कम दंड देने की जो व्यवस्था है इसको फरवरी 2013 में समाप्त कर दिया गया था। और आप ध्यान रखें कि जो पोक्सो अधिनियम है वहां पर कारावास की जो सजा है वहां पर विवेक से निर्णय करने का कोई अधिकार नहीं दिया गया है न्यायालय को। इस निर्णय में कोर्ट के द्वारा जो अपराध है अगर उसको गंभीर प्रकृति का नहीं माना गया है तो उसके लिए कारण क्या है वो स्पष्ट रूप से नहीं दिए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा है कि अपने निर्णय में न्यायाधीश के द्वारा किसी भी तरह का अगर कोई भी सबूत है उसको रिकॉर्ड किया जाता है या शामिल किया जाता है तो यह किसी तरह की औपचारिकता नहीं है, ये एक न्यायिक जवाबदेही है और पारदर्शिता की स्थिति है जिसका अभ्यास न्यायालय को अवश्य करना चाहिए। तो अगर इसमें गंभीर अपराध की श्रेणी नहीं एक तरह से बनती है तो उसका कारण क्या है उसके संबंध में कोर्ट के द्वारा कोई बात नहीं कही गई है। इसी कारण से इस निर्णय को प्रमुख रूप से विवाद की स्थिति में माना जा रहा है। इस निर्णय के संबंध में अलग-अलग पक्षों की हमने जो चर्चा करी उसके आधार पर प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो निर्णय में कुछ समस्याएं दिखती हैं जिस पर पुनर्विचार भविष्य में हो सकता है। हम अपने अगले विषय पर आते हैं, बिल टू रेगुलेट आईवीएफ यानी in vitro fertilization clinics passed in Lok Sabha. तो ये आईवीएफ क्लिनिक के संबंध में जो बिल है वो लोकसभा में पारित किया गया है। इसी संबंध में हम प्रमुख रूप से चर्चा करेंगे। अगर हम इस विधेयक की बात करें, सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियमन विधेयक 2020, इस बिल के माध्यम से एआरटी को उन सभी तकनीकों को शामिल करने के लिए परिभाषित करता है जो मानव शरीर के बाहर शुक्राणु या ओसाइट अपरिपक्व अंडा कोशिका को संभालकर और युग्मक या भ्रूण को एक महिला की प्रजनन प्रणाली में स्थानांतरित करके गर्भावस्था प्राप्त कराना चाहते हैं। तो ये परिभाषा प्रमुख रूप से सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी की दी गई है। जब हम बात करते हैं एआरटी सेवाओं के उदाहरण, तो यहां पर प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो शुक्राणु या ओसाइट का जो दान करना है वो एआरटी में शामिल है। इन विट्रो निषेचन, प्रयोगशाला में एक अंडे का अगर निषेचन किया जाता है वो शामिल है। गर्भकालीन सरोगेसी यानी बच्चा जैविक रूप से सरोगेट मां से संबंधित नहीं है, ये सभी एआरटी सेवाएं एक तरह से मानी जाएंगी। सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी यानी एआरटी की बात करते हैं तो ये प्रदान करने के लिए जितने भी एआरटी क्लिनिक हैं वो प्रमुख रूप से इस तरह की जो सुविधाएं वो दे सकते हैं। विभिन्न प्रकार के जो एआरटी बैंक हैं वो युग्मकों का भंडारण और आपूर्ति कर सकते हैं। इसी के साथ साथ एआरटी क्लिनिक और बैंकों के विनियमन के लिए भी यहाँ पर बात की गई है। बिल में प्रावधान है कि प्रत्येक एआरटी क्लिनिक और बैंक को भारत के बैंकों और क्लिनिकों की एक राष्ट्रीय रजिस्ट्री में पंजीकृत होना पड़ेगा।
और बिल में प्रमुख रूप से राष्ट्रीय रजिस्ट्री के बारे में प्रावधान किया जाएगा और यह रजिस्ट्री जल्द स्थापित की जाएगी। और देश के सभी एआरटी क्लिनिक और बैंकों के विवरण के साथ एक केंद्रीय डाटाबेस इस राष्ट्रीय रजिस्ट्री में बनाया जाएगा। पंजीकरण की प्रक्रिया को आसान करने के लिए राज्य सरकारें पंजीकरण प्राधिकरण नियुक्त करेंगी। क्लिनिक और बैंक तभी पंजीकृत होंगे जब वे कुछ मानक जैसे विशेष जनशक्ति, यानी कुछ विशेषज्ञ वहां पर अलग-अलग जो श्रेणी के जो सरकार बताएगी वो होने चाहिए क्लिनिक में। भौतिक बुनियादी ढांचा और नैदानिक सुविधाएं, किस तरह की सुविधाएं वो वहां पर देते हैं, अगर उसका पालन करेंगे तभी क्लिनिक और बैंक एक तरह से इस राष्ट्रीय रजिस्ट्री में सूचीबद्ध किए जाएंगे। पंजीकरण को पांच साल के लिए वैध बनाया गया है और अगले पांच साल इसका नवीनीकरण कराया जा सकता है। अगर कोई संस्था विधेयक के प्रावधानों का उल्लंघन करती है तो उसका पंजीकरण या तो रद्द हो सकता है या उसका पंजीकरण निलंबित भी किया जा सकता है। अगर हम युग्मक दान और आपूर्ति के लिए शर्तों की बात करें, युग्मक दाताओं की स्क्रीनिंग, वीर्य का संग्रह और भंडारण और ओसाइट दाता का प्रावधान केवल एक पंजीकृत एआरटी बैंक द्वारा किया जा सकता है। यानी किसी भी तरह के डोनर की अगर हम बात करें यहाँ पर तो उनका पंजीकरण एआरटी बैंक के द्वारा ही किया जा सकता है। इस कानून के माध्यम से 21 से 55 आयु वर्ष के जो पुरुष हैं उनसे वीर्य प्राप्त किया जा सकता है और महिलाओं के लिए यहाँ पर जो आयु है वो 23 से 35 वर्ष की निर्धारित की गई है अंडाणु प्राप्त करने के लिए। यहाँ पर महिलाओं के संबंध में यह भी कहा गया है कि अगर किसी भी तरह का महिलाओं के द्वारा अंडाणु दान किया जाता है तो वहां पर स्थिति यह है कि वह कभी भी एक तरह से विवाहित स्थिति में रही हो और महिला का अपना कम से कम एक जीवित बच्चा होना चाहिए, तभी वो इस तरह का दान कर सकती है और बच्चे की न्यूनतम आयु तीन वर्ष होनी चाहिए। महिलाओं के लिए कानून में निश्चित किया गया है कि अपने जीवन काल में केवल एक बार वो अंडाणु का दान कर सकती हैं और उससे सात से अधिक अंडाणु नहीं निकाले जा सकते हैं। तो केवल एक बार और सात से अधिक अंडाणु नहीं लिए जा सकते हैं किसी भी महिला से, यह प्रावधान कानून में स्पष्ट रूप से कहा गया है। कानून में यह कहा गया है कि प्रमुख रूप से जो एआरटी बैंक है वो सुनिश्चित करेंगे कि किसी एकल दाता से जो भी युग्मक की आपूर्ति की जा रही है वो केवल और केवल एक जोड़े को प्राप्त हो जो इस तरह की सुविधा प्राप्त करके गर्भावस्था एक तरह से कराना चाहता है। एआरटी सेवाएं प्रदान करने की शर्तें क्या हैं? पहली शर्त के अनुसार एआरटी प्रक्रियाओं को केवल एआरटी सेवाओं के साथ साथ दाता दोनों पक्षों की लिखित सूचित सहमति के साथ ही किया जा सकता है। एआरटी सेवाओं की मांग करने वाली पार्टी को ओसाइट डोनर किसी भी नुकसान, क्षति या दाता की मृत्यु के लिए के पक्ष में बीमा कवरेज प्रदान करने की आवश्यकता होगी। एक क्लिनिक को पूर्व निर्धारित लिंग के बच्चे को प्रदान करने की पेशकश करने से मना किया जाता है, यानी बच्चे के लिंग निर्धारण के संबंध में किसी भी तरह का कार्य यहाँ पर अनुमति के लिए नहीं है। यहाँ पर कहा गया है कि जब भी भ्रूण को महिला के गर्भ में स्थापित किया जा रहा है तो आनुवंशिक रोगों के संबंध में जो जांच है वो करना आवश्यक है। एआरटी के माध्यम से जो बच्चे पैदा होंगे उनकी अगर हम अधिकार की बात करें तो प्रमुख रूप से यह कहा गया है कि जिन दंपत्ति के द्वारा इस तरह से बच्चा प्राप्त किया जाता है वो उनके जैविक बच्चे की तरह ही माना जाएगा और प्राकृतिक बच्चे को जो भी अधिकार और विशेषाधिकार होंगे वो सारे इस तरह के बच्चे को भी प्राप्त होंगे। एक दाता का बच्चे पर कोई माता-पिता का अधिकार नहीं होगा, यानी जिसने भी गर्भावस्था के लिए, चाहे ओएसाइट की बात करें या हम बात करें शुक्राणु की, कोई भी अगर उन्होंने दान किया है तो उनके ऊपर उस बच्चे का कोई अधिकार माता-पिता के रूप में नहीं होगा। इसी के साथ-साथ इस कानून में राज्य और केंद्र के स्तर पर बोर्ड की स्थापना का प्रावधान है। विधेयक ये कहता है कि सरोगेसी विनियमन विधेयक 2019 के तहत जो गठित संस्थाएं हैं, जो राष्ट्रीय और राज्य बोर्ड हैं, जो सरोगेसी के लिए काम करते हैं, वही एआरटी सेवाओं के नियमन के लिए भी क्रमशः राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर भी बोर्ड के रूप में कार्य करेंगे। राष्ट्रीय बोर्ड की अगर हम प्रमुख शक्तियों और कार्यों की बात करें तो एआरटी से संबंधित नीतिगत मामलों में केंद्र सरकार को ये सलाह देगा। विधेयक के कार्यान्वयन की समीक्षा और निगरानी करना, एआरटी क्लिनिक और बैंकों के लिए आचार संहिता और मानक तैयार करना, विधेयक के तहत गठित किए जाने वाले विभिन्न निकायों की देखरेख भी इन्हीं बोर्ड के द्वारा की जाएगी। राज्य बोर्डों को कहा गया है कि राष्ट्रीय बोर्ड की जो सिफारिशें, नीतियों और जो विनियमों के अनुसार एआरटी के लिए नीति और दिशा निर्देश का प्रवर्तन और समन्वय करना इन बोर्ड का प्रमुख रूप से कार्य होगा। इस विधेयक में अपराध और दंड की व्यवस्था भी प्रमुख रूप से रखी गई है, जो इससे संबंधित अपराधों में लिप्त पाए जाएंगे। एआरटी के माध्यम से पैदा हुए बच्चों को छोड़ना या उनका शोषण करना यह अपराध की श्रेणी में रहेगा। मानव भ्रूण या युग्मक को बेचना, खरीदना, व्यापार करना या आयात करना यह भी अपराध और दंड की श्रेणी में आएगा। दाताओं को प्राप्त करने के लिए मध्यवर्ती का उपयोग करना यह भी अपराध की श्रेणी में है। कोई भी दंपत्ति जो इस तरह से एआरटी का उपयोग करके बच्चा प्राप्त करना चाहता है, महिला या युग्मक दाता का किसी भी रूप में शोषण नहीं होना चाहिए। इसी के साथ साथ किसी भी तरह का मानव भ्रूण अगर किसी नर व्यक्ति में या किसी जानवर में स्थानांतरित किया जाता है तो ये भी यहाँ पर कानून में अपराध की श्रेणी में आया है। कोई भी अपराध जो ऊपर दिए गए हैं अगर पहली बार उल्लंघन किया जाता है तो 5 से 10 लाख रुपए तक के जुर्माने का दंड होगा और अगर बार-बार इसका उल्लंघन होता है तो इस अपराध में 12 साल की अवधि के लिए कारावास और 10 से 20 लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। किसी भी क्लिनिक या बैंक में अगर कोई ऐसा विज्ञापन पाया जाता है कि वो लिंग चयनात्मक एआरटी करते हैं तो उनको 5 से 10 साल के बीच में कारावास या 10 लाख से 25 लाख रुपए तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। प्रमुख रूप से राष्ट्रीय और राज्य के स्तर के जो बोर्ड हैं या उनके द्वारा अधिकृत अधिकारी की शिकायत पर ही जो अपराध हमने ऊपर देखे हैं उन अपराधों का संज्ञान लेकर कार्रवाई की जाएगी। आज के अपने अगले विषय को देखते हैं। EU plans 300 billion euro इंफ्रा फंड to counter China's BRI. China के द्वारा प्रमुख रूप से अवसंरचना को बनाने के लिए इस BRI परियोजना को जो संचालित किया जा रहा है उसका सामना करने के लिए प्रमुख रूप से यूरोपीय संघ के द्वारा ये योजना सामने लाई गई है। यूरोपीय आयोग ने दुनिया भर में सार्वजनिक और निजी बुनियादी ढांचे में निवेश प्रमुख रूप से बढ़ाने के लिए 300 अरब यूरो यानी लगभग 340 अरब डॉलर की योजना एक तरह से घोषणा करी है, जिसका उद्देश्य है चीन की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, जिसको BRI भी कहा जाता है, उसको एक तरह से सामना करने के लिए। क्योंकि माना जाता है कि 2013 में चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की एक प्रमुख योजना के रूप में बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को जो शुरू किया गया था, तो इसका उद्देश्य था कि वैश्विक रूप में एक बड़ा निवेश चीन के द्वारा किया जाए अलग-अलग देशों में अवसंरचना में। लेकिन माना जाता है कि ये जो अवसंरचना में निवेश चीन के द्वारा किया गया है, इससे विभिन्न देशों में प्रमुख रूप से समस्याएं बढ़ रही हैं। यहां पर अगर हम 2020 का आंकड़ा देखें तो चीन ने लगभग एक सौ उनतालीस दशमलव आठ अरब डॉलर का निवेश किया है। केवल अगर हम पिछले साल देखें तो चीन ने लगभग बाईस दशमलव पांच अरब डॉलर का निवेश किया है। यहां पर आप ध्यान रखें कि प्रमुख रूप से एशिया, यूरोप और अफ्रीका में बेहतर ढंग से भूमि और समुद्री मार्ग से इन क्षेत्रों को जोड़ने के लिए एक बुनियादी ढांचा बनाने के लिए इस योजना को चीन के द्वारा प्रयोग किया जा रहा है। इस योजना को माना जाता है कि गरीब देशों को यह काफी प्रभावित कर रही है और प्रमुख रूप से चीन इन देशों को ऋण देकर बड़े पैमाने पर उनको आर्थिक संकट जैसी स्थिति में ले आ रहा है और उसके बाद अपनी नीतियों को उन देशों पर आरोपित करता है। प्रमुख रूप से अफ्रीका के देशों में इस तरह के विवाद सामने आए हैं। चीन एक तरह से अलग-अलग देशों को जो इस BRI प्रोजेक्ट में शामिल है उनको अधिक से अधिक ऋण देने के लिए प्रयास करता है और जो भी एक तरह से ऋण के माध्यम से परियोजनाएं हैं उनमें जो शर्तें हैं उनको गुप्त रखा जाता है। किसी भी प्रोजेक्ट में जो गुप्त प्रावधान होते हैं उनके माध्यम से चीन उस देश में जहां उसने ऋण दिया होता है आर्थिक शोषण की प्रक्रिया को बढ़ावा देता है। चीन के द्वारा इसका विरोध किया जाता है कि ऐसी स्थिति नहीं है, लेकिन प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो मानव, श्रम और पर्यावरण जो अधिकार हैं उनका बड़े पैमाने पर इस तरह की परियोजनाओं में हनन हुआ है। इसी आधार पर यूरोपीय संघ के द्वारा अवसंरचना को बढ़ावा देने के लिए विश्व स्तर पर यह 300 अरब यूरो की परियोजना सामने लाई गई है। चीन की इस योजना में जो समस्याएं हैं उनका सामना करने के लिए अमेरिका के द्वारा पहले से ही एक योजना संचालित है जिसको बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड योजना कहा जाता है। इसी कड़ी में अगर हम देखें तो यह यूरोपीय संघ का एक नया प्रयास है। आज की अपनी अंतिम न्यूज को हम देखते हैं और यहाँ पर आरटीआई के माध्यम से एक आंकड़ा सामने आया है कि अगर हम पिछले एक दशक की बात करें तो 1160 हाथियों की मृत्यु हुई है, जिसमें अगर हम देखें तो बिजली के करंट लगने से सबसे अधिक संख्या में, इसके बाद ट्रेन से टक्कर लगने की जो घटनाएं हैं उनमें सबसे ज्यादा हाथियों की मृत्यु हुई है। वर्तमान में अगर हम भारत में देखें तो 2017 के आंकड़े कहते हैं कि लगभग उनतीस हजार नौ सौ हाथी भारत में हैं। तो वर्तमान जो आंकड़े आए हैं वो काफी चिंताजनक हैं और उस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। इसीलिए प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो रेलवे की तरफ से एक प्रयास किया गया है, जहां पर एक स्थायी समन्वय समिति बनाई गई है, जिसके आधार पर प्रमुख रूप से रेलवे और पर्यावरण मंत्रालय वो आपस में एक तरह से सहयोग करते हैं कि ट्रेन की टक्कर होने से जिन हाथियों की मृत्यु हो रही है उन घटनाओं को कम से कम किया जाए। हाथियों के संरक्षण को लेकर जो स्थितियां हैं उनमें कह सकते हैं कि वर्तमान में समस्याएं बहुत अधिक हैं। वर्तमान में अगर हम हाथियों के निवास स्थान की बात करें तो उनके जितने निवास स्थान हो सकते हैं उसका केवल तीन से चार परसेंट भाग ही बचा हुआ है। यानी वास्तविक रूप में लगभग सत्तानवे से छियानवे प्रतिशत भाग जहां हाथी रहते थे वो समाप्त हो चुके हैं। इसीलिए इस तरह की घटनाएं सामने आती हैं। यहां पर ध्यान देकर हाथी के संरक्षण की स्थिति को हम और मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि ध्यान रखें हाथी एक की स्टोन प्रजाति के रूप में काम करता है और पारिस्थितिकी तंत्र में प्रमुख रूप से अन्य प्रजातियों के लिए भी आगे बढ़ने की स्थितियों को मजबूत करता है। इस रूप में हाथी का संरक्षण किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। आज की अपनी चर्चा के आधार पर हम मुख्य परीक्षा के प्रश्नों को देखते हैं और उनकी उत्तर संरचना। पहला प्रश्न, पूर्वी यूरोप और बेलारूस पोलैंड सीमा पर तनाव बढ़ गया है और हजारों शरणार्थी यूरोपीय संघ के क्षेत्र में प्रवेश करने का प्रयास कर रहे हैं। इस संदर्भ में जटिल भू राजनीतिक मुद्दों की जांच करें जो इस निर्मित शरणार्थी संकट के पीछे हैं। ढाई सौ शब्द में पंद्रह अंक का यह प्रश्न है। भूमिका, वर्तमान शरणार्थी संकट को स्पष्ट करते हुए रूस के महत्व को यहां पर बताएं, किस रूप में रूस का महत्व इस संकट में है। मुख्य भाग में वर्तमान संकट के जो कारण है वो आप गिनाएं। नॉर्ड स्ट्रीम टू विवाद के महत्व को बताएं, यूक्रेन रूस का जो विवाद है, बेलारूस के माध्यम से रूस पर दबाव, और साथ साथ आप पोलैंड की जो घरेलू स्थिति है यूरोपीय संघ के साथ में उसको भी एक तरह से यहां पर बता सकते हैं, जो बड़ा आधार है इस संकट के बढ़ने के लिए। निष्कर्ष में शरणार्थी संकट के द्वारा रूस की सामरिक स्थिति को पूर्वी यूरोप में कमजोर करने का प्रयास है, क्योंकि रूस के द्वारा यूक्रेन पर जो दबाव बढ़ रहा है उसी को एक तरह से कम करने के लिए प्रमुख रूप से यह एक प्रयास माना जा रहा है। दूसरा प्रश्न हम देखते हैं, विपक्षी सांसदों द्वारा संसदीय रणनीति के रूप में कार्यवाही में व्यवधान का उपयोग और उनका निलंबन संसदीय लोकतंत्र के लिए एक चिंताजनक प्रवृत्ति का प्रतिनिधित्व करता है। मूल्यांकन करें डेढ़ सौ शब्दों में और दस अंकों का यह प्रश्न आपको लिखना है। भूमिका में आप बताएं, वर्तमान सांसदों को निलंबित करने के विवाद की संक्षिप्त चर्चा करें। मुख्य भाग में संसद में कार्यवाही के माध्यम से कार्य क्षमता में निरंतर गिरावट, संसदीय समितियों का घटता महत्व, संसद में बहस के महत्व को आप बताएं, किस रूप में यह लोकतांत्रिक मूल्यों का आधार है। निष्कर्ष में आप बताएंगे संसदीय चर्चा द्वारा लोकतंत्र में विविध पक्षों की राय को शामिल किया जाता है, जो लोकतंत्र का आधार है। यह हमारा 2 दिसंबर 2021 का समाचार विश्लेषण था। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।